हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल apaka health guru में स्वागत है। इस वीडियो में हम चेहरे पे जो मुहासे होते हैं यानी कि एक्ने और पिंपल की Treatment आपको सिखाने वाले, ऐसा एक सिंगल Acupressure Point आपको दबाना है और आप अपने चेहरे पे जो मुहासे होते हैं, एक्ने और पिंपल होते हैं, इनकी सारवार घर पर ही बिना किसी खर्चे के, बिना किसी दवाई के पूरी तरीके से नेचुरली कर सकते हो और अपने चेहरे की सुंदरता वापस ला सकते हो। तो आगे भी हमने एक वीडियो बनाया था चेहरे के मुहासे को दूर करने के लिए, वहाँ पर हमने डॉक्टर वॉल का इलेक्ट्रो एक्यूपंक्चर पॉइंट आपको सिखाया था। तो इस वीडियो में हम एक्यूप्रेशर मेरिडियन का पॉइंट आपको सिखाने वाले। यह दोनों पॉइंट इतने ही इफेक्टिव है, यह दोनों पॉइंट को आप साथ में भी ट्राई कर सकते हो या तो फिर दोनों में से कोई एक पॉइंट को भी आप Treatment दे के अपने चेहरे पे जो मुहासे होते हैं इनकी सारवार घर पर ही कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो पॉइंट सिखाने वाले वह पॉइंट का नाम है K2, यानी कि किडनी मेरिडियन का 2 नंबर का Acupressure Point. तो यह पॉइंट के बारे में पूरा डिटेल में जानकारी यहाँ पर ले लेते हैं, किस तरीके से यह पॉइंट को लोकेट करना है, कैसे इनको दबाना है, कैसे आप मैग्नेट या तो सीड थेरापी से यह पॉइंट को Treatment दे के आप अपने चेहरे पे जो एक्ने और पिंपल यानी कि मुहासे होते इनकी सारवार कर सकते हो। यहाँ पर हमारा Acupressure Point हमें इस जगह पर मिलता है। जान लेते किस तरीके से यह पॉइंट को लोकेट करना है। यह पॉइंट को लोकेट करने के लिए पहले हमारी मिडल फिंगर का जो यह लास्ट डिजिट है, यह लास्ट डिजिट का आपको एग्जैक्ट सेंटर पॉइंट मार्क कर देना है। फिर यह सेंटर पॉइंट से थोड़ा सा बाहर हमारी जो रिंग फिंगर है, रिंग फिंगर की साइड हमें इस जगह पर हमारा Acupressure Point मिलता है। फिर से जान लेते हैं, मिडल फिंगर का जो यह लास्ट डिजिट है, यह लास्ट डिजिट का सेंटर पॉइंट मार्क करना है। यह सेंटर पॉइंट से थोड़ा सा बाहर रिंग फिंगर साइड हमें हमारा Acupressure Point मिलता है। तो यह पॉइंट को लोकेट करने के बाद यहाँ पर हमें 2 मिनट के लिए इस तरीके से एक्यूप्रेशर देना है। यह पॉइंट को अच्छी तरीके से एक्टिवेट कर लेना है। फिर यहाँ पर आप मैग्नेट या तो सीड थेरापी से Treatment दीजिए तो बहुत ही फास्ट और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। यहाँ पर मैग्नेट थेरापी के लिए हमें इस तरीके के स्मॉल साइज के मैग्नेट का इस्तेमाल करना है। यह मैग्नेट की खासियत यह है कि इनकी सरफेस इस तरीके से वाइट होती है और एक सरफेस इस तरीके से येलो होती है। अगर येलो सरफेस हमारा जो पॉइंट है यह पॉइंट के कांटेक्ट में आती है तो यह पॉइंट के संबंधी जो ऑर्गन होता है इनकी एनर्जी बढ़ती है।
और अगर वाइट सरफेस हमारा जो पॉइंट है यह पॉइंट के कांटेक्ट में आती है तो यह पॉइंट के संबंधी जो ऑर्गन होता है इनकी एनर्जी कम होती है। यहाँ पर हमें हमारा जो पॉइंट है यह पॉइंट की एनर्जी घटानी है, कम करनी है, इसीलिए मैग्नेट की जो वाइट सरफेस है यह वाइट सरफेस को इस पॉइंट के कांटेक्ट में लगानी है। जान लेते हैं किस तरीके से मैग्नेट को लगाना है। आधे इंच चौड़ी पेपर टेप लेनी है। यह टेप के ऊपर मैग्नेट को इस तरीके से लगा दीजिए ताकि ऊपर से आपको वाइट सरफेस दिखे और टेप के पीछे से आपको येलो सरफेस दिखे। फिर हमारा जो Acupressure Point है वह पॉइंट पर यह मैग्नेट को इस तरीके से लगा दीजिए। यह मैग्नेट को आप पूरा दिन लगा के रख सकते हो, या तो फिर रात को लगा दीजिए, सुबह इनको निकाल दीजिए, या तो फिर दिन में 6 से 8 घंटे लगा के रख सकते हो। यह मैग्नेट को आप बार बार इस्तेमाल कर सकते हो, इसीलिए बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव हमारी ट्रीटमेंट हो जाती है। अगर आपके पास यह मैग्नेट अवेलेबल नहीं है तो आप सीड थेरापी से भी यह पॉइंट को ट्रीटमेंट दे सकते हो। यहाँ पर आपको स्मॉल साइज के सीड्स का इस्तेमाल करना है क्योंकि हमारा जो पॉइंट है वह स्मॉल साइज का है, इसीलिए यहाँ पर आप मूंग के दाने ले सकते हो, या तो फिर मेथी के दाने ले सकते हो, या तो कोई दूसरे स्मॉल साइज के सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर मैं मेथी के दाने ले रहा हूँ। आधे ही चौड़ी पेपर टेप लेनी है। यह टेप के ऊपर थोड़े से मेथी के दाने लगा दीजिए। फिर हमारा जो पॉइंट है वह पॉइंट पर यह दानों को इस तरीके से लगा देना है। मैग्नेट की तरह ही यह सीड्स को भी आप पूरा दिन लगा के रख सकते हो, या तो फिर रात को लगा दीजिए, सुबह इनको निकाल दीजिए, या तो दिन में 6 से 8 घंटे लगा के रख सकते हो। अगर आप दिन में लगा रहे हो और आपके पास टाइम है तो हर एक घंटे 1 मिनट के लिए यह सीड्स को इस तरीके से दबा भी सकते हो, तो बहुत ही फास्ट और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिल सकता है। पर मैग्नेट की तरह यह सीड्स को आप बार बार इस्तेमाल नहीं कर सकते हो क्योंकि सीड्स में हीलिंग पावर होता है, जर्मिनेटिंग एनर्जी होती है, जो कि हमारा डिसीज है उनको हील करने में यूटिलाइज्ड हो जाती है। इसीलिए फिर यह सीड्स हमारे कोई काम के नहीं रहते। दूसरी बार ट्रीटमेंट के लिए हमें नए सीड्स इस्तेमाल करना जरूरी हो जाता है। तो यहाँ पर हमने यह सिंगल Acupressure Point का आपको लोकेशन सिखा दिया, किस तरीके से यह पॉइंट को दबाना है, कैसे मैग्नेट या तो सीड थेरापी से यह पॉइंट को ट्रीटमेंट दे के आप अपने चेहरे पे जो भी मुहासे हो रहे इनकी सारवार बहुत ही आसानी से कर सकते हो और अपने चेहरे को फिर से सुंदर बना सकते हो। तो आशा रखता हूँ कि आपको हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को फ़ायदा मिल पाए। और ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you for watching.